इस कार को एक बार राइट साइड टायर को टर्ण करके थोड़ा पीछे किया गया है जो कि देखिए ये स्कूटी के थोड़े पास आचुकी है गाड़ी अब इस्टेरिंग को लेट मोडने के बाद आगे किया जाएगा और ये कार बाहर निकल जाएगा अपनी कार को बाहर कैसे निकाल सकते हैं कई बार ऐसा होता है कि आप कहीं भी मार्केट में या कहीं भी सिटी अंदर आप अपनी कार को पार्क करते हैं और पार्किंग में थोड़ा ही देर बाद आप वापिस कार चलाने के लिए आते हैं तो देखते हैं आपका पार्किंग ख बताने वाला हूं जिससे कि आप कंजिस्टेट पार्किंग से आप अपनी कार को इजीली बाहर निकाल सकेंगे तो आप देख पार हैं ये कार पार्किंग में खड़ी है स्विप्ट इजायर जिसके पीछे एक स्कूटी लगी हुई है और सामने एक स्विप्ट कार लगी तो गाइज अभी मेरे सामने एक कार खड़ी है पीछे एक स्कूटी खड़ी है और यहां पे मेरी कार पार्क हुई है अब यहां से बाहर निकालना है तो इन स्थिती में क्या करना पड़ेगा इसके बारे में मैं आपको बता रहा हूं सबसे पहले तो यह मैं रिवर्स गिय क्या नहीं है तो मैं क्या कर रहा हूं कि अब इतना ही सामने जो थोड़ा सा जगा बचा उसमें कम्प्लीट एस्टेरिंग को लेप मोड करके कार को दीरे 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 अंदाजा लगाते हुए मैं आगे चला रहा हूं जिससे कि अब मेरी कार बाहर आ गई है और यह अब मैं पार्किंग से कार को बाहर कैसे निकालना है यह वीडियो में आप सभी को बहुत अच्छा लगा होगा क्योंकि इसमें मैं आपको बहुत ही बारिकी से बताया हूं कि कैसे धीरे धीरे करके आपको आगे पीछे करके अपनी कार को बाहर निकालना है ऐसे ही आपको पैसेंस के के आप नीचे उतर के कार का judgment भी कर सकते हैं अंदाजा लगा सकते हैं देख सकते हैं कि कितना space बचा हुआ है तो guys मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको ये मेरी वीडियो अच्छी लगी होगी अगर मेरी ये वीडियो अच्छी लगी होगी तो मेरी वीडियो को लाइक करिए मेरी चैनल को सस्क्राइब करिए मिलते हैं guys नेक्स्ट वीडियो में